Hello everyone, good morning और स्वागत है आपका न्यूज़ एनालिसिस के वीडियो में, जिसमें हम लोग हिंदू के Articles को डिस्कस करते हैं और कभी-कभी हम लोग Indian Express के Articles को भी इंक्लूड कर लेते हैं। तो अब आपको मैं ये बोलना चाहूँगा कि पहले आप एडिटोरियल एनालिसिस का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है वो ऑलरेडी डिस्कस किए गए हुए हैं। ठीक है, तो चलिए सीधे हम लोग कोट पे देखते हैं। और कोट के लिए मैं शिवानी को thank you बोलना चाहूँगा। Thank you so much Shivani, आपने बहुत अच्छा कोट भेजा है। तो सबसे पहले हमारा कोट क्या है देख लेते हैं इसको कि our prime purpose in this life is to help others and if you can't help them at least don't hurt them. तो ये हमारे दलाई लामा ने बोला हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ऑब्वियसली हेल्पफुल होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप किसी की मदद करेंगे तो फिर आपकी भी कोई मदद करेगा, ये गारंटीड है और ये बेसिक रूल भी है वर्ल्ड का। ठीक है, पर यहाँ पे एक और चीज़ आती है कि अगर आप किसी की मदद नहीं कर सकते तो ऑब्वियसली आप उसको हर्ट ना करें, सिचुएशन को उसके लिए ख़राब ना करें। और यही हमारा प्राइम गोल है लाइफ का कि आप ऑब्वियसली खुद भी जिंदा जिंदा रह रहे हैं तो ऑब्वियसली दूसरों को भी जिंदा रहने दें और उनको ज़्यादा तकलीफ ना दें और हेल्पफुल बने। ठीक है, जितना काइंड एटीट्यूड होगा उतना उतनी अच्छी आपकी पर्सनैलिटी होगी। तो चलिए अब हम लोग सीधे Articles का डिस्कशन शुरू करते हैं। सबसे पहले जो न्यूज़ आप यहाँ देख रहे हैं ये इंडिया चाइना रिलेशन से ही रिलेटेड है, पर यहाँ पे भूटान की भी बात आ गई है तो उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे टाइटल है कि China doubles down on claims on eastern Bhutan boundary. तो ईस्टर्न भूटान बाउंड्री आप यहाँ पे सबसे पहले मैप को देखो, ठीक है। तो ये रहा चाइना, ये रहा भूटान और ये नीचे जो ब्लू पोर्शन है ये रहा इंडिया। ठीक है, तो आपके पर्सपेक्टिव से आपको पहली चीज़ ये ध्यान में रहना चाहिए कि यहाँ पे जो भूटान है ये कौन से कौन से स्टेट्स के साथ लगा हुआ है इंडिया के। ठीक है, तो यहाँ पे पहली चीज़ आप सिक्किम देख सकते हो, फिर वेस्ट बंगाल देख सकते हो, फिर यहाँ पे असम भी है और अरुणाचल है। ठीक है, तो चार स्टेट्स आपको ध्यान में रखना है कि भूटान जो है इन चारों स्टेट्स के साथ टेरिटरी शेयर करता है। सिक्किम के साथ आप यहाँ पे छोटा सा पार्ट देख रहे हो तो इसको आप गौर से जूम करके आप अगर हो सके तो गूगल मैप पे देख लेना एक बार। ठीक है, अब यहाँ पे बात आती है कि आखिर ये जो पर्टिकुलर आर्टिकल है क्यों आया है। तो चाइना हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी एक तरह से फॉलो करने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि किसी भी कंट्री को वो छोड़ नहीं रहा, इंडिया के साथ तो कर ही रहा है, बाकी हम लोग साउथ चाइना सी और ताइवान का सिचुएशन देख ही रहे हैं। अब यहाँ पे भूटान के पास भी इन्होंने इस तरह की चीज़ें करना स्टार्ट कर दिया है। तो इसी तरह इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि China doubles down on claims on eastern Bhutan boundary. और साथ के साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि सब हेडिंग में इन्होंने मेंशन किया है कि थिम्पू ने डिमांड्स दिया है, एक तरह से इशू किया है बीजिंग को। अब डिमांड्स मैंने आपको ऑलरेडी पहले भी समझाया हुआ है कि यह एक तरह का ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होता है या ऑफिशियल एक तरह से नोटिस होता है, ठीक है, जिसमें वहां पे एक तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है और उनसे आंसर मांगा जाता है कि आप ऐसा क्यों कर रहे हो। ठीक है, तो यहाँ पे वही है कि यह जो डिमार्च दिया गया थिम्पू के द्वारा, उसके बाद बीजिंग ने क्या किया, तो बीजिंग ने ईस्टर्न सेक्टर बाउंड्री के डिस्प्यूट को एक तरह से खोल के रख दिया सामने। ठीक है, अब यहाँ पे इसका थोड़े डिटेल्स देख लेते हैं क्योंकि ये हमारे लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे थोड़ा बैकग्राउंड देख लेते हैं। तो सबसे हुआ क्या है यहाँ पे कि यहाँ पे भूटान ने क्या किया, भूटान ने डिमार्श इशू किया था चाइना को, और यहाँ पे बेसिकली ये इसलिए किया था क्योंकि वो प्रोटेस्ट कर रहे थे कि चाइना ने क्या किया, चाइना ने साकतेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि ईस्टर्न भूटान में लाई करता है, इसके ऊपर इन्होंने क्लेम देना स्टार्ट किया है। ठीक है, अब मैप पे वापस से फोकस करते हैं। मैप आप यहाँ पे देख सकते हो कि यह रहा साकतेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसका लोकेशन आप देखना बिल्कुल ध्यान में रखना क्योंकि अरुणाचल प्रदेश के टेरिटरी से लगा हुआ है। और यहाँ पे ये वाला जो एरिया जहाँ पे मेरा मैं आपको कर्सर दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसी एरिया में तवांग भी लाई करता है। ठीक है, तो इसके ऊपर में वो बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ अगर कोई ऑफिशियल विजिट भी करने जाता है तो बहुत सारा क्वेश्चन जो है वो चाइना के साइड से बैकलैश आता है। ठीक है, तो अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे वही है कि बीजिंग ने क्या किया, यहाँ पे डबल डाउन कर दिया है अपना, यहाँ पे एक तरह से क्लेम को बढ़ा दिया है और यही ईस्टर्न सेक्टर के बारे में हम लोग यहाँ पे ध्यान में अभी रख रहे हैं। अब आगे मैं आपको यहाँ पे, यहाँ पे जो टेबल दिया हुआ है इसके बेसिस पे समझाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे उसको उन्होंने उसी चीज़ को डिटेल में लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओवरव्यू के बारे में बताया जा रहा है जो बाउंड्री डिस्प्यूट है चाइना और भूटान के बीच में, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़, भूटान और चाइना के बीच में कोई भी फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है, ये आप याद रखिएगा, कोई भी डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है। बट यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो 24 राउंड्स ऑफ बाउंड्री टॉक्स जो है वो ऑलरेडी हो चुका है 1984 से लेकर 2016 के बीच में। इसके अलावा देख सकते हैं कि यह जितने भी बातचीत हुए हैं जो कि बॉर्डर डिस्प्यूट से रिलेटेड है वो सिर्फ नॉर्थ और वेस्ट भूटान रीजन से हुए हुए हैं, ठीक है। नॉर्थ मतलब ये रहा और वेस्ट मतलब ये रहा। साउथ में कौन है, तो साउथ में इंडिया है, तो साउथ में तो कोई चिंता ही नहीं है। पर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि नॉर्थ में इनका जो डिस्प्यूट है उसके ऊपर में बातचीत हुई है और वेस्ट में यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सिक्किम वाला एरिया है जहाँ पे डोकलम भी लाई करता है उस एरिया के बारे में बातचीत हुई हुई है। अब ईस्टर्न सेक्टर अगर आप देखिएगा तो ईस्टर्न सेक्टर में ज़्यादा कुछ नहीं है, पर यहाँ पे चूंकि अरुणाचल प्रदेश को वो एक तरह से मानते हैं कि यह डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, इस कारण से यहाँ पे आ जाता है कि ये जो ईस्टर्न बॉर्डर है भूटान का, इस कारण से यहाँ पे टॉक करने की जरूरत यहाँ पे मतलब अभी बंद पड़ रही है, पहले तो ऑब्वियसली नहीं हुआ करती थी। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि eastern Bhutan not part of the talks so far, यहाँ पे ऑफिशियल्स नहीं एक चीज तरह से बता दिया है। अब साकतेंग, साकतेंग सेंचुरी को देखते हैं। सबसे पहली चीज आपको prelims पर्सपेक्टिव से यह ध्यान में रहना चाहिए कि साकतेंग सेंचुरी कौन से कंट्री में है, तो भूटान में है, याद रखिएगा। तो Sakteng sanctuary is situated very close to Arunachal Pradesh का बॉर्डर, ठीक है, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी बिल्कुल ही पास में है। अब जून 2020 में क्या हुआ, चाइना ने अटेम्प्ट किया है कि वो किसी तरह से यूएनडीपी जीईएफ का जो फंडिंग है साकतेंग, साकतेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का, उसको यहाँ पे इन्होंने किया है कि एक तरह से बोला है कि ओवर रूल करने के लिए और रोक देने के लिए। क्यों? क्योंकि ये डिस्प्यूटेड एरिया है, ठीक है। अब इस कारण से यह एक तरह से स्टेप लिया जा रहा है। अब हमें यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें करने की जरूरत है। सबसे पहली चीज़, आप गूगल में जाकर सर्च करिए UNDP programmes global environment facility, ठीक है। आखिर ये ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी से रिलेटेड यूएनडीपी का जो प्रोग्राम है ये क्या है, और आप कमेंट सेक्शन में मुझे पोस्ट करके बताइए, जिससे बाकी लोग भी अगर चाहें तो उसको देख सकें, ठीक है। अब इसके बारे में यहाँ पे यही चीज़ बताया गया कि ये क्या करता है, ये यहाँ के जो साकतेंग सेंचुरी है इसको फंडिंग प्रोवाइड करता है। तो चाइना ने क्या किया, चाइना ने इसी फंडिंग को रोकने की कोशिश की है। एक और पॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बाउंड्री है चाइना और भूटान के बीच में यह कभी डिलिमिटेड नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस कारण से आप देख सकते हैं कि जो चूंकि डिलिमिटेड नहीं हुआ है तो इस कारण से बॉर्डर डिस्प्यूट जो है वो हमेशा रहेगा ही। अब यहाँ पे एक और चीज़ इंपॉर्टेंट आप याद रखिएगा, भूटान यहाँ भूटान में जो डोकलाम इशू है वो हुआ था, जो कि ट्राई जंक्शन है इंडिया और इंडिया और चाइना और भूटान के बीच में, उसका आपको ध्यान में रखना है कि ये कहाँ पे लाई करता है, तो चुम्बी वैली में, और कहाँ भूटान में, तो वेस्ट वेस्ट भूटान में, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वाले एरिया में यहाँ पे लाई करता है आपका डोकलाम, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा मैप को। और मुझे लगता है कि मैंने काफ़ी ज़्यादा डिटेल में इस आर्टिकल को डिस्कस कर लिया, पर ये इंपॉर्टेंट है इसलिए हम लोग इसको देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमारा जो है वो आर्टिकल है कि vaccine trials take six to nine months, और ये डब्ल्यू एच ओ चीफ साइंटिस्ट ने बताया है। तो हमारी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पहले हम लोगों ने देखा था कि आई सी एम आर ने क्या बोला, तो आई सी एम आर ने बोला था कि फिफ्टीन अगस्त के पहले जो है वैक्सीन अवेलेबल हो जाएगी, और फेज वन और फेज टू का जो ट्रायल है वो ऑलरेडी वो मतलब तब तक प्रोसेस होकर इवन फेज थ्री भी हो जाएगा। पर यहाँ पे वही चीज़ है कि इस तरह की चीज़ें यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ के चीफ साइंटिस्ट ने मना किया है, और सौम्या सौम्या स्वामीनाथन जो है उन्होंने यह बताया कि जो कैंडिडेट हैं उनको ये इट इज़ अ मस्ट कि वो कैंडिडेट वैक्सीन एफिकेसी और सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को मीट करे। अब ये जो पर्टिकुलर चीज़ें हैं, जो इसके डिटेल्स हैं, ये मैंने आपको ऑलरेडी एडिटोरियल में बता दिए हैं, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूँगा, ठीक है। इसलिए मैं आपको सभी लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि दोनों वीडियोस अगर हो सके तो देखिए, क्योंकि एक में एक्सप्लेन कर देता हूँ तो दूसरे में एक्सप्लेन करना फिर रिडंडेंट हो जाता है। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं कि आईसीएमआर ने एक तरह से जो इशू किया था, बोला था कि वो जो मतलब फिफ्टीन अगस्त के पहले ही कर देंगे, वैक्सीन को ला देंगे, तो इसी के अगेंस्ट में आप बोल सकते हो कि यह पर्टिकुलर जो स्टेटमेंट है ये आया है। और यहाँ पे वही है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में जो चीफ साइंटिस्ट हैं जैसे सौम्या स्वामीनाथन, इन्होंने ही बोला है कि छः से नौ मंथ्स जो है वो लगने वाले हैं कि वैक्सीन ट्रायल्स को कंप्लीट होने में, ठीक है। अब यहाँ पे वो इनका यही कहना है कि अगर रियलिस्टिकली देखा जाए तो जो टाइमलाइन होने वाला है वो फेज़ वन से लेकर फेज़ थ्री तक जाएगा और इसमें काफ़ी सारा समय लगने वाला है। इसके बाद यहाँ पे इनसे क्वेश्चन पूछा गया कि क्या फेज थ्री ट्रायल्स को एक तरह से स्किप कर दिया जाएगा जिससे जो भी आ, मतलब वैक्सीन है वो इजीली अवेलेबल हो जाए पब्लिक में। तो इनका यह कहना है कि वैक्सीन को मस्ट होगा कि वो एफिकेसी और सेफ्टी स्टैंडर्ड्स जो है वो डेमोन्स्ट्रेट करे, तभी इस तरह की जो स्टेप्स हैं वो लिए जाएंगे। पर हाँ, यहाँ पे इन्होंने ये भी बोला है कि फेज थ्री को अचानक से यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हटा दिया जाएगा। हाँ, यहाँ पे वही है कि फेज टू और फेज थ्री का डेटा अगर हो सकता है तो यहाँ पे इंटरिम एनालिसिस किया जाएगा और उसके बाद में यहाँ पे डिटेल्स जो है वो सोचा जाएगा। तो हमारा जो हमारा जो कैंडिडेट वैक्सीन है कोवैक्सीन, जो कि भारत बायोटेक लिमिटेड द्वारा बनाया जा रहा है, जो हैदराबाद में है, तो उनको अभी फेज वन और फेज टू के ट्रायल्स के लिए ही अप्रूवल मिला है और इसके रिजल्ट के बेसिस पर ही फिर फेज थ्री के लिए आगे बढ़ाया जाएगा। तो नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो है हमारा थोड़ा इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पास्ट के बारे में थोड़े बहुत डिस्कशन किया गया है और हिस्ट्री के बारे में थोड़ी डिस्कशन है यहाँ पे। तो देख लेते हैं यहाँ पे the Beijing Islamabad equation of nineteen sixties, तो इसके बारे में यहाँ पे इन्होंने डिस्कशन किया हुआ है और आर्काइवल मटेरियल्स को एक तरह से यूज करके यहाँ पे इन्होंने बताने की कोशिश की है कि चाइना की जो स्ट्रेटेजिक प्लानिंग रही है वो हमेशा से कैसी रही है on the on regards of या कश्मीर के इशू पे देख लीजिए या फिर आप बाकी बाकी चीज़ों के हिसाब से देख लीजिए, अक्साई चीन वगैरह और वो सारी जो है। तो यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बताया हुआ है। पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मेनली जो चीज़ें हैं वो कही हुई चीज़ें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए बोला गया है कि वो कही हुई चीज़ें हैं या फिर आप बोल सकते हो कि जो उन्होंने बोला फिर उसको न्यूज़पेपर में पब्लिश कर दिया गया, तो वो सारी चीज़ें ही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो कन्वर्सेशन है कम्युनिस्ट पार्टी चेयरमैन द्वारा, that is माओ जेडोंग, और जो कि बहुत ही उनका उनके उनके पीरियड में बहुत ज़्यादा फ्लोरिश किया था चाइना, और इसके अलावा वहाँ के जो प्रीमियर थे जो एनलाई, तो इनके बारे में भी हम लोग ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं। तो इन दोनों का कन्वर्सेशन जो था नाइनटीन सिक्सटीज़ का विद their Chinese interlocutors, तो उसके बेसिस पे यहाँ पे इन्होंने बताने की कोशिश की है डिटेल्स को कि इनका पर्सपेक्टिव हमेशा से क्या रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ क्योंकि यहाँ मैं पढ़ के बताऊंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। तो ओवरव्यू एक ऐसा रहा है कि अगर आप कश्मीर वाला एरिया देखिएगा तो इनका मानना है कि कश्मीर वाले इशू एरिया में देखिएगा तो यहाँ पे वही है कि सेल्फ डिटर्मिनेशन अगर देखेंगे, अगर ये लोग बोलते हैं जो पाकिस्तान हमेशा से चाहता आया है, तो अगर ये सेल्फ डिटर्मिनेशन को सपोर्ट करना स्टार्ट करेंगे that is China, तो इस केस में क्या होगा कि इंडिया भी क्या करेगा, इंडिया भी बोलेगा कि अक्साई चीन के एरिया में जो कि यहाँ पे इसके अलावा जो जिनजियांग का रीजन है, इन सारे एरियाज में वो बोलेगा कि आप यहाँ पे भी सेल्फ डिटर्मिनेशन का एक तरह से लागू करो। तो ऑब्वियसली अब इनका ये स्टांस है कि चूंकि हम ये दोनों एरिया जो इनका है, इनका ऐसा मानना है चाइना का कि ये दोनों एरिया इनका है, तो इस कारण से यहाँ पे सेल्फ डिटर्मिनेशन को क्यों करेंगे। अब यही चीज अगर इंडिया बोलेगा तो फिर यहाँ पे दस क्वेश्चन उठ जाता है, ठीक है। तो अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं ये एक हो गया कश्मीर वाला इशू, ठीक है, कश्मीर वाले इशू में इनका क्या स्टांस है, ठीक है। अब इसके आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पे फिर बोला गया है कि पाकिस्तान और चाइना के बीच में क्यों इतना अच्छा खासा रिलेशन है, तो इसी के बारे में बताया गया है कि अगर आप देखिएगा तो चाइना और पाकिस्तान का जो बॉर्डर का क्वेश्चन है वो एक तरह से सॉर्टेड है। अब यहाँ पे क्यों, क्योंकि इनका ही ऐसा मानना है कि जो भी अगर आप देखिएगा जो भी बॉर्डर डिस्प्यूट है वो एक तरह से इन्होंने हैंडल किया हुआ है। दूसरी चीज़, कोई भी टेरिटरी को चाइना जो है वो ग्रैब नहीं करना चाहता पाकिस्तान की साइड से, और ये पुरानी बातें हो रही हैं, ये अभी प्रेजेंट की बातें नहीं है, पुरानी बातें हैं, ठीक है। तो इसको आप पुराने कॉन्टेक्स्ट में ही लेके चलिएगा। तो यहाँ पे ये भी चीज़ बोला गया कि अगर आप जो एरिया देखिएगा पाकिस्तान के साथ में, तो यह चाइना कभी कोशिश नहीं करेगा, ऐसा उनका मानना था कि वो टेरिटरी ग्रैब करने की कोशिश नहीं करेगा पाकिस्तान की। तो इस कारण से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों का जो एक तरह से थॉट प्रोसेस है बिल्कुल सेम है, और अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे कोई भी इनके इन दोनों के बीच में डिस्प्यूट नहीं है। इस कारण से एक तरह से बोल सकते हैं कि पाकिस्तान और चाइना के बीच का जो फ्रेंडशिप है वो काफ़ी ज़्यादा सही डायरेक्शन में हमेशा से रहा है और उनको ज़्यादा दिक्कत भी नहीं आई है एक दूसरे को सपोर्ट करने में। और वही इंडिया को ये लोग क्या मानते आए हैं, तो इंडिया का इन, इनके इनका जो सो, सोच है वो ऐसा था उस टाइम पे कि इंडिया को हमेशा बोलते हैं कि इंडिया के लोग जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, पर वही है कि अगर वहाँ के लीडर्स को देखिएगा, जैसे जवाहरलाल नेहरू के बारे में इन्होंने कहा कि वो कैपिटलिस्ट के तौर पर उनको मानते थे, तो इस कारण से वही है कि इनका जवाहरलाल नेहरू जो है वो एक तरह से वो कैपिटलिस्ट उनका मेंटालिटी है, और चाहे जो कम्युनिस्ट पार्टी है वो हमेशा से कैपिटलिस्ट मेंटालिटी वाले लोगों को पसंद नहीं करती आई है, साथ के साथ कंट्री को भी पसंद नहीं करती आई है। अब इसी रीजन से आप कह सकते हो कि यूएसए को इसलिए इन्होंने कभी पसंद नहीं किया। तो यहाँ पर वही है कि यहाँ पे यहाँ के लीडर को एक तरह से वो पसंद नहीं करते आए हैं, और इसीलिए एक तरह से इंडिया के साथ में इनका रिलेशनशिप जो है वो थोड़ा ऑब्वियसली एक डिस्टेंस वाला रहा है। इसके बाद यहाँ पे इन्होंने एक पुरानी स्टोरी को भी बताने की कोशिश की थी, जब वहाँ के एम्बेसडर, जो चाइना के एम्बेसडर हुआ करते थे आर के नेहरू, तो यहाँ पे वही बताया कि माओ ने उस टाइम पर इन्होंने एक तरह का ऑर्डर दिया था और बोला था कि जो अगर इनका मतलब जो कन्वर्सेशन हुआ था नेहरू के साथ में, जो आर के नेहरू है उनके साथ में जो हुआ था, तो उसके बेसिस पे बोला था कि जो इनका जो एनिमी है obviously capitalist country that is United States है, और इंडिया इनके इनका जो है एनिमी नहीं है। पर और फिर उस टाइम पर क्या हुआ था कि जो भी बॉर्डर कॉन्फ्रंटेशन था तो वहाँ पर इन्होंने बोला चाइनीज सोल्जर को कि आप इंडियन के आर्मी के ओवर में शूट नहीं करोगे, और इसके लिए इन्होंने एक चाइनीज सोल्जर को दौड़ा दिया इंडिया के साइड में, और फिर बोला कि यही मतलब वो वो जो सोल्जर है वो बोल दिया इंडियन मतलब आर्मी के लोगों को कि कोई भी शूट नहीं करने वाला चाइना के साइड से। अब इससे क्या हुआ तो ऑब्वियसली इंडियन आर्मी के बीच में एक तरह से एक तरह का हैप्पी इन्वायरमेंट क्रिएट हो गया और वो बिल्कुल भी टेंशन फ्री घूमने लगे। अब इसके बाद क्या हुआ कि चाइना ने क्या किया, चाइना ने अपना प्लान चेंज कर लिया और उसके बाद उन्होंने स्ट्रेंथ को अपना उस, उस, उस सारी एरियाज में बढ़ा लिया और फिर उसके बाद हिट किया और फिर वहाँ से रिट्रीट कर लिया। तो आप देख सकते हैं कि बैक स्टैबिंग नेचर जो है वो हमेशा से रहा है चाइना का, और यहाँ पे एक तरह से उसका मतलब ये जो ये जो चीज़ है, इस तरह की जो इस तरह का नेचर है, ये अभी भी प्रेजेंटली देखा जा सकता है कि एक पॉइंट एक पॉइंट पे हम लोग डिप्लोमेटिक नेगोशिएशंस कर रहे होते हैं और सभी चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कर रहे होते हैं, और दूसरे पॉइंट पे होता क्या है कि हमारे साइड में होता क्या है, हमारे बॉर्डर पे एक तरह से कन्फ्रंटेशन हो जाता है और हमारे सोल्जर्स सोल्जर्स को एक तरह से वीर गति प्राप्त हो जाती है। तो ये सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा सोचने वाली चीज़ है। और यहाँ पे यही है कि पास्ट की चीज़ों को और आर्काइवल मटेरियल्स को रेफर करके हम चाइना का स्ट्रैटेजी को एक तरह से एक तरह से भांप सकते हैं और इसी के बेसिस पे आगे की फॉरेन पॉलिसी भी बना सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है फूड ग्रेन्स के ऊपर में, food grains offtake by states rise sharply. तो यहाँ पे वही बताया गया है कि सात स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे अगर आप देखिएगा तो सिक्सटी परसेंट से ऊपर जो है total quantity of rice for distribution from April to June, June एक तरह से पाया गया है, ठीक है। इन्होंने काफ़ी सारा राइस को अवेल किया है और यहाँ पे हम लोग इसका रीजन देखेंगे कि आखिर इतना सारा राइस को अवेल कैसे कर लिया है। तो सबसे पहली चीज़ हम लोग जानते हैं कि रिलीफ मेजर्स जो है वो प्रोवाइड किया जा रहा है कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के केस में और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने अपना जो क्वांटिटी है वो बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज भी किया है, खासकर अप्रैल से लेकर जून, जून के पीरियड में, ठीक है। अब आगे आते हैं, आगे आते हैं तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ पे in the corresponding three months of two thousand nineteen बताया जा रहा है यहाँ पे कि जो टोटल अमाउंट ऑफ राइस जो लिफ्ट किया गया है वो ऑब्वियसली आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ninety point seven one lakh tons है, जिसको आप एक तरह से बोल सकते हो कि ये अराउंड सिक्सटी परसेंट एक तरह से हो जाता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे सॉरी ये करस्पॉन्डिंग मंथ दो हज़ार उन्नीस का बताया जा रहा है, तो उस टाइम पे ninety point one seven one हुआ करता था, पर यहाँ पे वही इसी फिगर को देखिएगा तो one ninety two point three four lakh tons हो गया हुआ है। तो देख रहे हैं कि कितना मतलब हंड्रेड टन्स का एक तरह से हंड्रेड लाख टन्स का यहाँ पे सीधा सीधा इंक्रीज आया हुआ है। और प्रेजेंट सिनेरियो में वही है कि सात स्टेज में पाया गया है कि सिक्सटी परसेंट उन्होंने क्वांटिटी यूज कर लिया है। अब यहाँ पे इंक्रीज आखिर क्यों आया है, तो बहुत सारे रीजन ऑब्वियस हैं। पहली चीज़ कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के कारण क्या हुआ, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक तरह से अनाउंस कर दिया प्रायोरिटी हाउस हाउस होल्ड को, और इसके अलावा अंत्योदय अन्न योजना के अंदर में जो भी कार्ड होल्डर्स हैं उनको फ्री में खाना देने के लिए, और उनको obviously poorest of the poor regard किया जाता है, ठीक है। पहली चीज़ ये हो गई, डिटेल्स में नहीं जाएंगे क्योंकि हम लोगों ने स्कीम्स को स्कीम्स में इसको इन सारी डिटेल्स को कवर किया हुआ है। अब इसके आगे आप देख सकते हैं कि फिर जो लोग भी यहाँ पे नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर में आते थे तो उनको भी यहाँ पे एडिशनल इंटाइटलमेंट दिया गया। इसके अलावा आप अगर आप देखोगे तो जो भी non priority house hold holds थे, जो कि जिनके पास कोई कार्ड नहीं था, तो उनको भी यहाँ पे एक तरह से सपोर्ट दिया गया, राशन सपोर्ट दिया गया। तो ये सब चीज़ें देख सकते हैं। इसके अलावा माइग्रेंट लेबर्स लेबरर्स को भी काफ़ी सारा सपोर्ट दिया गया जिनके पास N F S A card नहीं था, और जहाँ पे one rank sorry one rank नहीं, one nation one one nation one ration card जो पॉलिसी है वो एक तरह से इंप्लीमेंटेड नहीं था। तो इन सब चीज़ों के कारण आप देख सकते हैं कि मतलब जो ऑब्वियसली हर एक स्टेट का क्या हुआ, तो हर एक स्टेट का जो यूटिलाइजेशन है राइस का और एवन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जो राइस चाहिए होता है वो अवेलमेंट बढ़ गया, और इसी कारण से हम देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मतलब सिक्सटी परसेंट का जो इंक्रीज आया है इसी को एक तरह से आप रिलेट कर सकते हो। तो नंबर ऑफ रीजन्स मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है अमरनाथ यात्रा से रिलेटेड। तो अमरनाथ यात्रा टू स्किप ट्रेडिशनल रूट, तो जो ट्रेडिशनल रूट फॉलो होता है उसको यहाँ पे स्किप करने की बात कही गई है, और जो पिलग्रिम्स होंगे वो एक तरह से बलतल रूट को फॉलो करेंगे। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि लेफ्टिनेंट गवर्नर ने वहाँ पे केव में पूजा की है, जिसको हम लोग यहाँ पे आगे पढ़ेंगे तो प्रथम आरती के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन ने यही चीज़ एक तरह से इन्होंने न्यूज़ में डाला है और बोला है कि सिर्फ पाँच सौ पिलग्रिम्स ऐसे होंगे एक तरह से जो बलतल एरिया से जाएंगे, बलतल एरिया जो कि सेंट्रल कश्मीर में आता है वहाँ से ही जाएंगे अमरनाथ यात्रा के लिए। तो पाँच सौ लोग ही जाने वाले हैं और ये जुलाई तेईस से लेकर अगस्त थ्री तक जाने वाले हैं। अब आगे आप देख सकते हैं कि ये जो पाँच सौ पिलग्रिम्स हैं एक तरह से इनको ही अलाउड किया गया है per day by road from Jammu. और इसके अलावा हम लोग जानते हैं कि वहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जिनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू, वो एक तरह से गए थे अभी बाकी ऑफिशियल के साथ मिलकर, और उन्होंने उस अमरनाथ में जाकर वहाँ पर वहाँ के केव में प्रथम आरती की गई है, ठीक है।
तो आगे देखते हैं, तो इससे रिलेटेड और भी चीज़ें यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ यह याद रखिएगा कि श्री अमरनाथ श्राइन बोर्ड के एक चेयरमैन कौन हुआ करते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल जो होते हैं, जो कि एक तरह से आप लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, नॉट जनरल, लेफ्टिनेंट गवर्नर जो होते हैं यूनियन टेरिटरी के, दैट इज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर के बारे में बताया गया, तो उन्हीं को यहाँ पे इस पर्टिकुलर श्राइन बोर्ड का चेयरमैन भी बनाया जाता है, याद रखिएगा। और यही रेगुलेटिंग बॉडी है जो इस पिलग्रिमेज को रेगुलेट करने का काम करती है, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में अमरनाथ यात्रा ही सबसे पहला रिलीजियस इवेंट है जिसको अलाउ किया गया है because of the because of the pandemic being there, और ये पैंडेमिक ब्रोक आउट होने के बाद पहला है। उसके अलावा बोला गया है कि और भी जितने भी यहाँ पे रिलीजियस इवेंट होंगे उसको यहाँ पे अलाउ नहीं किया जाएगा। अब कश्मीर का आप अगर देखिएगा तो दस डिस्ट्रिक्ट हैं टोटल वहाँ पे, तो दस में से नौ में आप देख सकते हैं कि उनको रेड जोन एक तरह से बताया गया है। तो आप देख सकते हैं वहाँ पर सिचुएशन कैसा है, और इसीलिए यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जो भी एंट्रेंट होंगे जो जम्मू एंड कश्मीर में आएंगे उनका सैंपल सैंपल लिया जाएगा, टेस्ट किया जाएगा और क्वारंटीन में डाला जाएगा जब तक वो निगेटिव रिपोर्ट नहीं कर जाते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, ये जुलाई फोर्थ सेलिब्रेशन से रिलेटेड है। तो हम लोग जानते हैं कि जुलाई फोर्थ जो है वो यूएसए इंडिपेंडेंस डे के तौर पे मना मनाता है, पर चूंकि वहाँ पे अगर आप नंबर ऑफ केसेस देखिएगा कोविड केसेस तो काफ़ी ज़्यादा हो गए थे, तो इस कारण से अगर आप नोटिस करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ठंडा इनका जो इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन है वो रहा। और इवन हमारी कंट्री में भी सेलिब्रेशन होने वाला है इंडिपेंडेंस डे का, तो उसकी भी तैयारी चालू हो चुकी है। पर वही है कि इसमें हम लोगों ने अभी हाल फिलहाल में ही न्यूज़पेपर में पढ़ा था कि जो सेलिब्रेशन है उसमें बच्चों को ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं किया जाएगा, बच्चे तो पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे, तो ऐसा ऐसा था न्यूज़ न्यूज़ पे वहाँ पे दिया हुआ था। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। और यही है कि इस कारण से क्या हुआ, इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन जो है एकदम से मतलब वहाँ पे ठंडा सा पड़ गया। बीचेस जो होते हैं नॉर्मली वहाँ के, तो वो बहुत ज़्यादा मतलब क्राउडेड हुआ करते थे fourth of fourth of July celebration के लिए, पर यहाँ पे वही है कि बीचेस वगैरह क्लोज थे। फिर इवन नेशनल मॉल जो है इन वॉशिंगटन वो भी पूरा एकदम से एकदम से जैम पैक्ड हुआ करता था, पर वो भी यहाँ पे आप देखेंगे तो कोई भी स्पेक्टेटर नहीं गए। अब नेशनल मॉल के पास में ही आप देख सकते हैं वॉशिंगटन में फायरवर्क्स वगैरह होते थे, तो एकदम से ही डेजर्ट हो गया हुआ है। सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ग्रिम हो चुकी है। ब्राज़ील में भी सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा है, नंबर ऑफ जो केसेस है वहाँ काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। और वही है कि अब आगे देखना है कि वो किस तरह से इसको कर्टेल डाउन किया जा सकता है, क्योंकि वही है कि अब हाइजीन प्रैक्टिसेस अगर मेंटेन करेंगे तभी जाके इस पर्टिकुलर वायरस को हम लोग टैकल कर पाएंगे। अब आते हैं आखिरी न्यूज़ पे जो हमारा आज का है, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, तो इसको मैं आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। तो आप देख सकते हैं टाइटल यहाँ पे बताया गया है the secret of how caterpillars tame ants, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात बताई गई है। तो रिसर्चर्स जो बेंगलुरु में हैं उन्होंने माइक्रो सीटी स्कैन के थ्रू अंडरस्टैंड करने की कोशिश की है कि जो प्रीडेटर्स जैसे एंट होते हैं वो कैसे प्रोटेक्टर्स बन जाते हैं, ठीक है। तो बेसिक न्यूज़ तो आपको समझ में आ चुका होगा। और कौन से साइंटिस्ट ने ये चीज़ किया है, तो national centre of biological sciences यहाँ पे जो बेंगलुरु में पाया जाता है, ये याद रखिएगा ये कहाँ पे है, और इन्होंने ही एक तरह का रिसर्च करके ये फाइंड आउट करने की कोशिश की है। अब बटरफ्लाई का देखिएगा तो बटरफ्लाई कौन से वाले, तो फैमिली ऑफ लैकेडनिया, ठीक है, लैकेडनी यही है शायद लिखा, लेकेडनिया, लैकेटनीडे, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पे देख सकते हैं जिनको हम लोग जानते हैं ब्लूज एंड हेयर स्ट्रीक्स के द्वारा। तो इनका ही अगर आप देखोगे तो इवोल्यूशन प्रोसेस रहा है एक ऐसा, जिन्होंने यहाँ पे इन्होंने अडेप्ट करके एक तरह से टेम कर दिया है, जो भी प्रेडेटर्स हैं उनको प्रोटेक्टर्स बना दिया है, प्रोवाइडर्स बना दिया है। तो इसमें होता क्या है, मैं आपको मतलब एक नॉर्मल तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। होता क्या है, हम लोग जानते हैं कि कोई भी बटरफ्लाई है तो वो डिफरेंट प्रोसेस से पहले एग बनता है, एग के बाद आप जानते हो कि लार्वा बनता है, लार्वा के बाद वहाँ पर अलग प्रोसेस मतलब प्यूपा बनता है, फिर उसके बाद वो एक बटरफ्लाई में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। मेरे ख्याल से यही प्रोसेस है। तो यहाँ पे होता क्या है कि जब वो लार्वा और प्यूपा वाले स्टेज में होता है तो उस केस में क्या होता है कि ये हंड्रेड परसेंट डिपेंडेंट हो जाते हैं एंट के ऊपर में। तो इनका क्या कर, काम होता है, ये उस टाइम पे ऐसे ऑर्गन्स डेवलप कर लेते हैं कि वो वो जो भी एंट्स होते हैं उनको प्रोवाइड करने का काम करते हैं एक तरह की चीज़ें, ठीक है। सिक्रीशन होता है इनके इनके ऑर्गन से, तो उसको हम लोग आगे देखेंगे। पहले हम लोग देखते हैं कि प्रोसेस क्या है, ठीक है। बटरफ्लाई क्या करता है, बटरफ्लाई अंडा दे देता है जाकर एंट के जहाँ पे वो उनका नेस्ट रहता है वहाँ पे दे देता है, ठीक है। अब वहाँ पे वो अंडे से जैसे ही वो बाहर निकलता है, लार्वा बन के बाहर निकलता है, तो उस टाइम पे क्या होता है कि एंट्स इनको नॉर्मली मार देती हैं, ठीक है, क्योंकि लार्वा क्या है वो एक तरह से फूड की तरह काम करेगा, पर यहाँ पे वही है कि वो मारती नहीं है, रादर देन वो प्रोवाइड करने का काम करती हैं, प्रोटेक्शन देने का काम करती हैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ क्या होती है, अब एक सेकेंड, तो ये मैं आपको ड्रॉ करके थोड़ा बता देता हूँ। तो ये रहा आपका, ये रहा लार्वा, ठीक है, ये रहा लार्वा। अब यहाँ पे एंट होगी तो एंट इसको मतलब चारों तरफ से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना स्टार्ट करती है, एनिमीज वगैरह वो कोई आ नहीं पाता, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि ये जो लार्वा या प्यूपा होता है इनके अंदर में एक स्पेशल ऑर्गन रहता है जो कि एक कार्बोहाइड्रेट रिच सिक्रीशन करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि कार्बोहाइड्रेट रिच सिक्रीशन करता है, और इससे क्या होता है कि जब भी कोई एंट अगर इसको इनको प्रोवाइड करने का या प्रोटेक्ट करने का काम करता है तो उस केस में ये सिक्रीशन देते हैं, और वो सिक्रीशन जो है वो एंट के लिए एक तरह से रिवॉर्ड की तरह काम करता है, और एक तरह से इसी को इसी को यूज करके इन लोग एंट को टेम कर पाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वही है कि ये जो रिवॉर्ड मिलता है इसके कारण क्या होता है, एंट जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं, और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि वो प्रोटेक्शन कैटरपिलर को प्रोवाइड करने का भी काम करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक आपको पूरा स्टोरी मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। यहाँ पे इतना सारा जो कुछ लिखा है ये इसी चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो को फिनिश करते हैं। तो हमने इन डिटेल सारे Articles को देख लिया। आज सात ही Articles थे, पर फिर भी वीडियो जो है वो 21 मिनट का बन गया, क्योंकि मैंने ज़्यादा डीप डिस्कशन कर लिया। तो मैं कल से ये ध्यान रखूंगा कि ज़्यादा डीप डिस्कशन ना हो, और थोड़ा ज़्यादा आज ले, आज लेट इसलिए हो गया क्योंकि आप लोगों को मेरे ख्याल से ध्यान में ही होगा कि जो टेलीग्राम पे हुआ कि हमारे जो जो भी स्निपेट्स थे वो कोई और चोरी करके उसको इस्तेमाल कर रहा है। तो चलिए ठीक है, अब आगे से कुछ ध्यान रखा जाएगा कि इस तरह की चीज़ें ना हो, और अपने साइड से हम लोग भी कोशिश करेंगे कि इस तरह की चीज़ें और ना हो और आपको ज़्यादा फ़र्क ना पड़े, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको आज कोशिश करूँगा कि मैक्सिमम नंबर ऑफ वीडियोज़ जो है वो प्रोवाइड कर दूँ, क्योंकि कल मुझे छुट्टी आप लोगों ने दी, इसके लिए मुझे मतलब मैं बहुत ज़्यादा एनर्जाइज्ड फील कर रहा हूँ। हाँ, गला साथ नहीं दे रहा, पर फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि आपको नंबर ऑफ वीडियोस जो है वो ईजिली मिल जाए, और इवन अभिनव सर भी काम कर रहे हैं तो उनके साइड से भी आपको ढेर सारे वीडियोस मिलेंगे। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much for watching.